ये डॉल लटक रहा था, अचानक गिरने के बाद ये जिंदा हो जाता है। तभी ये खिड़की से बाहर देखता है, जहाँ इस दुनिया में कोई नहीं होता। अब ये नीचे जाता है, जहाँ ना कोई इंसान था ना कोई जानवर, चारों तरफ तबाही मची हुई थी। और तभी वो अपने जैसे एक दूसरे डॉल से मिलता है। अब ये उसे इस केन में छुपने के लिए कहता है। तभी ये बिल्ली जैसे दिखने वाला शैतान रोबोट आता है और उसे जख्मी कर देता है। अब ये बीस्ट इस केन के अंदर अपना पंजा डाल के इस डॉल के हाथ को फाड़ देता है। तभी ये दूसरा डॉल उसकी ध्यान अपनी तरफ खींच लेता है ताकि उसके जान को बचा सके। अब ये बीस्ट उसे अपने मुंह में पकड़कर अपने साथ ले जाता है। अब ये डॉल भी जख्मी होता है, इसलिए बेहोश हो जाता है और ये सब कोई इधर से देख रहा होता है। इसके बाद क्या होगा हम नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे।